आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आ, बात करेंगे हम Pakistan की जो इतनी लंबी रिलेशनशिप है Taliban के साथ। इंडियन एक्सप्रेस का एक बहुत लंबा एडिटोरियल है और इसमें हम बहुत कुछ बात करेंगे, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा किस तरीके से Pakistan ने Taliban की मदद की है। भी है, बिल्कुल आप सही समझ रहे हो कि Pakistan ने काफ़ी ज़्यादा Taliban की मदद की और Pakistan में भी Taliban है जिसको Pakistan Taliban बोलते हैं। Taliban Pakistan की बात काफ़ी मानता भी है। लंबा होगा लेक्चर, आपको पता चलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे। तो ये एडिटोरियल है। तो जिस तरीके से एकदम आंधी की तरह Taliban ने Afghanistan पे कब्जा किया है, भाई मानना तो पड़ेगा, काबिल तारीफ है। बहुत तेजी से, मतलब एकदम बिजली के रफ्तार से हुआ है ये सब। किसी को पता ही नहीं चला कि अरे यार एकदम से। तो गौतम मुखोपाध्याय ने इंडियन एक्सप्रेस ने में ये काफी शानदार एडिटोरियल लिखा है। इंडिया के फॉर्मर एम्बेसडर रहे हैं Kabul के, और इनसे ज्यादा Pakistan के बारे में, Afghanistan की सिचुएशन के बारे में किसी को पता नहीं होगा। तो बहुत सारे, बहुत से एक्सपर्ट्स का यही मानना है कि Taliban जीता ही है Pakistan की वजह से। अगर Pakistan हेल्प नहीं करता, देखिए तीन देश तो Pakistan, चाइना, रशिया, ये तीनों बहुत खुश होंगे आज। आज खुश तो बहुत होंगे तुम। प्रधानमंत्री इमरान खान ने तो ऑलरेडी बोल ही दिया है कि देखो यार, इतने समय से 20 सालों से अमेरिका रूल कर रहा था, तो अब Taliban बेड़ियों से आजाद हो गया, Taliban अब फ्री हो गया है और अब जो है रियल में Afghanistan सामने आएगा। और काफी ज्यादा एडमायर किया है Taliban को बहुत सारे Pakistan के काफी दोस्त और काफी जनरल्स, जनरल्स मतलब काफी रिटायर्ड और सर्विंग जनरल्स ने भी बोला है कि Taliban ने तो कमाल ही कर दिया। देखिए ये सब शुरू हुआ था 1979 में, जब सोवियत अफगान वॉर हुआ था। अब 9/11 बॉम्बिंग जब हुई, जब सोवियत अफगान वॉर में, देखिए अमेरिका क्या था, देखिए इधर 1979 में सौर रेवोल्यूशन होता है, Afghanistan में तख्ता पलट हो जाता है। और जब Afghanistan में तख्ता पलट हुआ तब वहां पे पीडीपीए कम्युनिस्ट गवर्नमेंट आई, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट आई। उसके बाद अमेरिका ने बोला अरे हमारे होते हुए सोवियत वहां कैसे पहुंच गया। अमेरिका ने वहां पे, क्योंकि उस समय कोल्ड वॉर तो चल ही रहा था, तो अमेरिका ने वहां पे लड़ाकों को सपोर्ट करना शुरू कर दिया जिनको मुजाहिद, मुजाहिदीन बोला गया। और ये अमेरिका पैसा देता था Pakistan के आईएसआई को, और Pakistan जो है सीधा उन लड़ाकों से मिलता था। अमेरिका का इनडायरेक्ट, रोनाल्ड रीगन की बहुत फेमस तस्वीर है ना, जब मुजाहिदीन जो है व्हाइट हाउस में मिलने गए थे, बैठे थे, तो अब जो पैसा है वो अमेरिका के थ्रू जाता था Pakistan को, Pakistan को खूब सारा फंडिंग मिलती थी और वो डायरेक्टली मदद करता था यहाँ पे मुजाहिदीन की। और इसका नतीजा ये हुआ कि 1989 में सोवियत हार गया, नजीबुल्ला 1987 में प्रेसिडेंट बने और 1996 आते आते नजीबुल्ला को मार के लटका दिया और उन्नीस सौ छियानवे में Kabul का कब्जा हो गया। उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2001 तक पांच साल तक मतलब Taliban का कब्जा हो गया, तो पांच साल तक Taliban का कब्जा रहा। अभी अब Taliban जो Afghanistan में आया पता नहीं कब तक रहे। पिछली बार तो 9/11 हो गया था, अब 9/11 जैसे ही हुआ तो सीधा अमेरिका ने ही बोल दिया था कि या तो आप हमारे साथ हो, जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने बोल दिया था आप हमारे खिलाफ, क्योंकि हम अब Afghanistan को इन्वेड करने जा रहे हैं। और 2001 में अमेरिका ने Afghanistan को इन्वेड किया, ठीक है। अब 2001 से लेकर अभी तक 20 साल हो गए, अमेरिका को ज्यादा कुछ मिला नहीं है, लेकिन दोस्तों Afghanistan में शांति तो थी। ये तो अमेरिका के जाने के बाद जब से डोनाल्ड ट्रंप ने पीस डील साइन किए तब से एकाएक भगदड़ मच गई है, हलचल मच गई है। अब इन सब जितने साल हैं ये Pakistan ने सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट, Pakistan का जो सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट है वो Taliban को टेबल पे लाने में कामयाब रहा है। Taliban का जो लीडर है मुल्ला अब्दुल घनी बरादर, ये Pakistan पहले तो जेल में बनता है 2010 में, फिर 2018 में आए Pakistan की जेल में बनता। अब पाकि, इसने सीधा सीधा बोला है कि Pakistan नहीं चाहता कि Taliban डिसीजन ले अफगान सरकार के बिहाफ पे, मतलब जो भी डिसीजन लेगी Taliban, Pakistan नहीं चाहता कि उसके एसेंट के बिना कुछ हो। हमसे आप पूछेंगे तभी आप कोई कदम उठाएं, वरना ना उठाएं। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने भी सीधा सीधा बोल दिया था कि हम Afghanistan से अपनी आर्मी को बाहर निकाल रहे हैं और उसके लिए Pakistan बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप, आप ये समझिए कि Pakistan की आईएसआई ही Taliban को ये कन्विंस कर पाई कि आप टेबल पे आ जाओ, टेबल पे बैठो, ऐसा था। बरादर 2010 से जेल में था, 2018 को इसको रिलीव किया गया, आ, मतलब रिलीज किया गया, तब उसने सारी चीजें बताई। तो एक तरीके से Taliban Pakistan की बात तो मान ही रहे जो Pakistan बोल रहा है, और इसीलिए इमरान खान के चेहरे पे खुशी भी है। अब अभी डेलीगेशन आया था, आपको याद होगा नॉर्दर्न अलायंस का, जिसमें से दो भाई अहमद शाह मसूद Pakistan में भी संडे को आए थे, शाह महमूद कुरैशी उनसे मिलने आए और बताया कि भैया देखो आपका बहुत बड़ा हाथ है इसमें, हाथ पैर सब है। तो Taliban को काफी सपोर्ट है Pakistan का। अब इससे पहले हम आगे बढ़े दोस्तों, हमारी 3 दिन सेल थी, I hope आपने बहुत ज्यादा फायदा उठाया होगा। हमारे शानदार Courses है दोस्तों, NCERT UPSC का हमने 3 वैलिडिटी का कोर्स लॉन्च किया, 1 साल, 1.5 साल, 2 साल, जरूर आप उसको अवेल करें। तो अब Pakistan ने किस तरीके से मदद की, देखो इसमें क्या है, तो अब हर कोई चौंकना मतलब चौंका है कि भैया Taliban इतनी जल्दी, तीन महीने का टाइम था, 18 अगस्त आते आते, मतलब अभी आते आते पूरा का पूरा Afghanistan पे कब्जा कर लिया। तो Taliban इतनी तेजी से आगे बढ़ा तो बढ़ा कैसे? अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस को कैसे उसने ओवरकम कर दिया? पहले तो अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस का सरेंडर, फिर उसके बाद अमेरिका, जैसे ही अमेरिका गया तो वैसे ही अफगान से आधे से ज्यादा सिक्योरिटी फोर्सेस तो डिमोरलाइज हो गए। अरे डिफेंस मिनिस्टर्स वहां पे एक के बाद एक इस्तीफा दे रहे थे कि अरे यार हमको नहीं करना है यार, जो करना हो करो। जो अफगान के वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्ला सालेह और बाकी जो मेंबर्स हैं Ashraf ghani सरकार के, वो लगातार ये आरोप लगाते रहते हैं कि Pakistan के स्पेशल फोर्सेस आईएसआई Taliban को लगातार गाइड कर रहे थे। Taliban के पूरी भयानक बैकिंग थी भाई। हालांकि ये इसको हम वेरीफाई नहीं कर सकते, याद रखिएगा। यहां पे ऑथर बोल रहे हैं कि we can not verify this क्योंकि Pakistan इसको डिनाई करेगा, है ना। लेकिन यह भी बिल्कुल सच बात है कि Pakistan अपनी टेरिटरी तालिबानियों को दे रहा था। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जो हमको समझनी होगी। तो लगातार Pakistan अपनी टेरिटरी जो है वो Taliban को दे रहा था, और जब Ashraf ghani बार बार ये सवाल उठाते थे, Pakistan से बोलते थे ना, इमरान खान के तो मुंह पे बोला कि आपकी वजह से हो रहा है सब, तो इमरान खान ने बोला अरे ओवर स्टेटेड है ये, हमने ऐसा कुछ नहीं किया, हम बल्कि बहुत ज्यादा, आपको बता दूं कि Pakistan एक, समझते नहीं है ये लोग, मतलब ये एक टाइम बॉम्ब है। Pakistan में भी Taliban, जिसको पाकिस्तानी Taliban बोलते हैं, उसका भी तो उदय हो रहा है, और Pakistan में हमले हो रहे हैं, और ये समझते ही नहीं है। आप अपने घर में कांटों को उगा रहे हो तो आप चल नहीं पाओगे, वो आपको ही दर्द देंगे। ये सेफ हेवेंस जो है ना, ये 2001 से तालिबानियों के लिए सेफ हेवेंस 2001 से थे। आप समझिए कि अमेरिका ने फंडिंग देनी बंद कर दी मुजाहिदीन को, लेकिन आईएसआई तब भी सपोर्ट करता था, Pakistan तब भी सपोर्ट करता था। और 2001 से अमेरिका को पता था कि ये सेफ हेवेंस जो हैं, सेफ हेवेंस मतलब इनको जो शरण है तालिबानियों को Pakistan देता है, अमेरिका को पता था। लेकिन अमेरिका इसलिए कुछ नहीं बोला क्योंकि Pakistan उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था। लॉजिस्टिक बैग जो है वो Pakistan ही देता था, पूरा जो ट्रांसपोर्टेशन है ना वो Pakistan जाता था, तो वो बहुत ज्यादा बड़ा था। इसीलिए उस कभी Pakistan की मिलिट्री को पुश किया ही नहीं कि आप इसके खिलाफ एक्ट करो, और यही अमेरिका की बहुत बड़ी गलती थी। Taliban का कैंप आपको मिलेगा भाई बलूचिस्तान की कैपिटल क्वेटा में, फाटा में, federal administrated tribal areas, south और नॉर्थ वजीरिस्तान में, ये सब रिवॉल्विंग डोर्स थे जहां पे अफगान के अफगान Taliban जो है सब प्रैक्टिस किया करते थे भैया। हक्कानी नेटवर्क, अलकायदा, इन सबके रिवॉल्विंग डोर्स थे ये। और पाकिस्तानी हमें फुल ऑन सपोर्ट देते कि अरे बेटा हम तुमको सिखाएंगे कैसे लड़ना है, हम तुमको गाइड करेंगे।
ये वेरीफाई नहीं करेगा, लेकिन ये सच है, यही सच्चाई है। क्योंकि और आप वो आप देख भी सकते हैं, इतना खुशी जो है ना Pakistan के चेहरे पे, वो इसलिए और है। तो यही है कि अभी जो Taliban में लड़ाई हुई है, यही सेफ हेवेंस Pakistan में जो सेफ हेवेंस बनाए थे Taliban के लिए, यहां से Afghanistan पर अटैक हुआ है। एक ये भी बहुत बड़ा रीजन है कि स्विफ्ट टेक ओवर इसलिए भी हुआ कि ये जो सेफ हेवन से अटैक हुआ जो Pakistan ने बनाए थे तालिबानियों के लिए, उसने कमाल का काम कर दिया। स्पिन बोल्दाक की जो कॉन्क्वेस्ट थी, रैलीज निकाली है Taliban फाइटर्स ने क्वेटा में, ठीक है, रैली पे रैली किया है, हमने देखो हमने हरा दिया इनको, किसी की औकात है कुछ कर ली हमारे साथ ये। और उसके बाद फिर इमरान खान बोलता है अरे नहीं हमने कुछ नहीं किया। शेख रशीद जो मिनिस्टर है इमरान खान के कैबिनेट में, उन्होंने जियो न्यूज को बोला था कि जो अफगानी Taliban हैं जो घायल हो रहे हैं उनको हम Pakistan के हॉस्पिटल में उनका ट्रीटमेंट जारी है, और जो मरते हैं, जो Talibani मर जाते हैं, हम उनको Pakistan में दफन करते हैं, Pakistan में इनका परिवार जो है वो रह रहा है। जुलाई वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट है ये, उन्होंने क्वेटा के बगल में गांव है बताया था कि लगातार Taliban के लिए लगातार प्रेयर्स होती हैं यहाँ पे, फ्यूनरल्स जो मरते हैं उनके लिए लगातार प्रेयर होती है। वीडियो क्लिप भी एक वायरल हुआ था बहुत ज्यादा, पेशावर पुलिस ऑफिशियल्स ने भी बोला था कि हाँ Taliban भी मरते हैं तो यहां पे उनको दफनाते हैं, क्या दिक्कत है, we are pro Taliban, we are pro Islamic slogans, मतलब we are pro Islamic emirate. Taliban का नाम बदल के बदल के इस्लामिक एमिरेट ऑफ Afghanistan रख दिया ना। पहले अमेरिका ने इसका नाम बदला था 2001 में, रिपब्लिक ऑफ Taliban. और ये स्लोगन्स लगातार Pakistan में रेज किए जाते हैं, लगाए जाते हैं नारे। भारत के जो सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट है, लश्कर तैयबा जो कि Pakistan मिलिट्री का ही एक जिहादी ग्रुप है, वो भी Taliban के साथ लड़ा है, अमेरिका और नेटो सोल्जर्स। ये हालत, ये ये हिसाब किताब रहा है पिछले 30 साल में Pakistan ने Taliban को, आप समझिए कि Pakistan के दो पर्पस थे बेसिकली, मतलब Taliban से Pakistan दो मेन चीज करवाना चाहता था। सबसे पहले तो जो Taliban की रिजीम थी Kabul में, उसका जो Pakistan के साथ कनेक्शन था, फ्री पास था। देखो भाई, Pakistan का बॉर्डर है Afghanistan से, ये स्ट्रैटेजिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्ट्रैटेजिकली। भारत ने भी Afghanistan में बहुत ज्यादा सपोर्ट किया, लेकिन भारत वहां पे डेमोक्रेसी लाना चाहता था। भारत ने दूसरी तरीके से, भारत ने वहां पे लड़ाकों को सपोर्ट, ना ही अफगानी सिक्योरिटी फोर्सेस को भी सपोर्ट किया है, लेकिन वो अलग तरीके से। वहां पे भारत ने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, तीन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट है। भारत इतनी बड़ी रेलवे लाइन बना रहा था, रोड बना रहा था, अब उसका क्या होगा? बड़ा स्ट्रैटेजिक पॉइंट है ना, आप पूरा सेंट्रल एशिया निकल सकते हो।
और जमीन भी यहाँ की काफी आपके मिनरल रिसोर्सेज, काफी नेचुरल गैस, ऑयल और अफीम की खेती तो होती ही होती है। तो सेंट्रल एशिया पे पूरा एक तो Pakistan के स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है, भारत भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज कर रहा है, Pakistan उसको भी काउंटर करना चाह रहा है। 2004 के बाद लगातार हामिद करजई की जो सरकार थी तब से लेकर अभी तक भारत बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर चुका है 2004 से। तो Pakistan चाहता ही है कि ये लैंड रूट जो है वो भारत को ना मिले, क्योंकि हम इधर चाबहार पोर्ट बना रहे ईरान में, ट्रेड कॉरिडोर होगा प्रॉपर, भाई ईरान से सामान आएगा Afghanistan में और वहां से हमने जरांज दिलाराम हाईवे तो बनाया ही हुआ है, तो वो सीधा इधर से हम बाईपास, Pakistan को बाईपास करते हुए भारत से ट्रेड आराम से होगा। लेकिन अब इस रूट को क्लोज कर दिया जाएगा, भारत के लिए बहुत बड़ा नुकसान। तो Pakistan ने एक तीर से दो निशाने कर दिए, ये चीज है। दूसरा पॉइंट ये है कि Pakistan जो है, देखिए पश्तून पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, नाजिबुल्लाह भी पश्तून थे, पश्तून पॉपुलेशन Afghanistan में, Afghanistan एक ट्राइबल एरिया है, ये ट्राइब यहाँ पे कबीले रहते हैं और ये इनका जो एडमिनिस्ट्रेशन है बहुत अलग होता है। जैसे इसमें ऐसा नहीं कि लीडर है तो भाई भैया यही इन्हीं को इन्हीं के सजदे करेंगे, नहीं, वो लीडर सबको रिप्रेजेंट करता है। भारत में जब भी अफगान रूल हुआ है, जैसे Lodhis were the first Afghans, जो बहलोल लोधी आया था वो अफगानी था, तो रूल अलग था। वैसे भारत के रिलेशन Afghanistan से बहुत अच्छे हैं, समझिए भारतीयों को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं अफगानी, हिंदी भी आती है उनको, बॉलीवुड मूवीज को वहां पे पसंद किया जाता है। तो पश्तून आइडेंटिटी, पश्तून जो है ना वो बिखरी हुई है, कुछ Pakistan में मिलेंगे, ज्यादातर आपको Afghanistan में मिलेंगे। तो अब पश्तूनों का यह था कि सब यूनाइट हो और वहां पे नेशनलिज्म बढ़ रहा था। अब पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का उदय हुआ, पीटीएम जिसको बोला गया। अभी Pakistan में रिसेंटली इस मूवमेंट का उदय होता है। अब Pakistan मिलिट्री तो बिल्कुल नहीं चाहेगी, क्योंकि उनका तो एक बहुत बड़ा एरिया तोड़ के ले जाएंगे ये लोग। तो Pakistan की मिलिट्री जो थी वो लगातार पश्तूनों के खिलाफ, ये इस मूवमेंट के खिलाफ कैंपेनिंग कर रही थी, मार रही थी ढूंढ ढूंढ के। अब Taliban इसके अगेंस्ट में था, तो Pakistan ने दो निशाने किए, एक तो एक तीर से दो निशाने। सबसे पहले तो Taliban को सपोर्ट करके Pakistan ने क्या किया, एक तो जो डेवलपमेंट हो रहे थे, जो भारत डेवलपमेंट कर रहा था, जो स्ट्रैटेजिकली पॉइंट्स है उसको अपने पास किया। सेकेंड पॉइंट ये है कि जो पश्तून नेशनलिज्म बढ़ रहा था, Taliban उसके अगेंस्ट है, भाई Taliban है, पश्तून अपना सर ही नहीं उठा पाएंगे, सर ही काट देगा Taliban, और Pakistan तो सर काट ही रहे।
तो ये चीज है। अब मैंने आपको अभी बोला था कि देखो बेटा, Pakistan अपने घर में कांटे बो रहा है। देखिए Pakistan के लोग तो बहुत अच्छे हैं, लोगों की क्या गलती है, लेकिन यहाँ की सरकार सही नहीं है। अब आप ये समझिए, यहाँ पे ऑथर बताते हैं कि Pakistan की भी दिक्कतें बढ़ेंगी, बहुत ज्यादा बढ़ेंगी। ये सब तो हमने अच्छी अच्छी बातें बता दी, लेकिन ऐसा होगा नहीं। क्यों नहीं होगा? बहुत सारे जो जनरल्स हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वाह वाह ताली बजाओ, बधाई हो Taliban हुआ है, हमने Taliban को बनाया, हमने Afghanistan, अब Afghanistan हमारा, बहुत लोग। लेकिन एक बहुत बड़ा तबका है जो बोल रहा है कि बेटा क्या कर रहे हो तुम, अपने होश हो हवास में हो कि नहीं? तुमने एक शैतान को जन्म दे दिया है। ये Pakistan, Pakistan में अटैक हो रहे हैं, होना शुरू हो गए हैं। ये Pakistan को कितनी बुरी तरीके से घायल करेंगे शायद तुमको भी नहीं पता। बहुत सारे मिलिट्री के बहुत बड़ा तबका बोल रहा है कि जो इंपैक्ट होगा ना उससे तुम बच नहीं पाओगे। सबसे पहले तो बहुत सारे रिफ्यूजीज आने वाले हैं, पहले तो उनको झेलने के लिए तैयार रहना तुम। और सबसे बड़ी बात यह है कि Taliban का Afghanistan में राइज है, Pakistan में भी एक्सट्रीमिज्म बढ़ रहा है। अभी आपने देखा ना, तहरीक लब्बैक पार्टी जो थी उसने क्या किया, पूरे के पूरे Pakistan को लगभग अपने कंट्रोल में ले लिया था, पूरे लाहौर को पुलिस वालों को बंद करके मारा था ऐसा। तो ये जो जिहादिस्ट ग्रुप है ना, एक्सट्रीमिज्म Pakistan में बढ़ता जा रहा है, anti India, pro al Qaeda, anti Pakistan, anti Pakistan, Pakistan के अगेंस्ट। अरे ये सरकार है इमरान खान की, Pakistan अपने आप को मॉडर्न इस्लामिक स्टेट बोलता है, लेकिन Taliban बहुत पीछे ले गया है Afghanistan को, और ये Pakistan को भी बहुत पीछे ले जाएगा। Pakistan को लग रहा है सब कुछ बढ़िया है, Pakistan का Taliban का उदय हो रहा है। भाई कमर जावेद बाजवा ने सीधा सीधा बोला था कि तहरीक Taliban जो Pakistan में है और अफगान Taliban, ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। Pakistan सिक्योरिटी स्टैब्लिशमेंट इतना पागल है, वो ये बोलता है कि टीटीपी तो जो तहरीक Taliban है वो इंडिया ने बनाया। कमाल है कि Pakistan में अटैक हो रहा है, ये जो तहरीक Taliban है ना, इन्वॉल्व है इसमें। तो ये तो मतलब जो ये सोच रहे हैं कि ऐसा नहीं है। और अभी जो Taliban आया है उसको डील भी करना मुश्किल है, वो इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि इस बार का Taliban बहुत ज्यादा ताकतवर है, बहुत ज्यादा। इस बार का Taliban झुकेगा नहीं। मुल्ला बरादर जो है वो आठ साल तक जेल में थे Pakistan की, क्योंकि इंडिपेंडेंट माइंडेड थे। और Taliban अमेरिका की भी बात मानेगा, ये भी बात समझिए आप। अमेरिका को एक मिनट लगेगा दोबारा अपने फौजी भेजने के लिए, और अमेरिका चाइना के खिलाफ है। अब चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है वो यहां से पास होगा डेफिनेटली। Taliban अभी देखा ना, चाइना के ग्यारह इंजीनियर्स पे हमला कर दिया, आठ इंजीनियर्स पे मारे, मारे गए वो।
हालांकि उसमें Taliban का हाथ नहीं था, लेकिन ऐसे हमले होंगे, ये सब एक दूसरे से लिंक्ड है। तो ये जो अमेरिका डेफिनेटली Taliban को बोलेगा कि चाइना के खिलाफ belt and red belt and road initiative के लिए खतरा है, और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है तो चाइना और Pakistan का तो भैया ड्रीम है, दोनों का ही ड्रीम है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कंसर्न है Pakistan के लिए। भारत क्या करे, भारत क्या कर सकता है? देखिए भारत के लिए इंडियन सिक्योरिटी स्टैब्लिशमेंट तो ये मानते हैं कि भैया देखो आईसिस है जो खुरासन में है, they has been populated by the Pakistan security establishment with Lashkar Taiba, ISIS का जो खुरासन एरिया है, और वो Taliban वो Pakistan के कंट्रोल से ऑलरेडी जा चुका है। भारत के पास ऑप्शंस क्या क्या हैं? सबसे पहले तो भारत का Afghanistan से इन्फ्लुएंस चला गया। अब या तो भारत Taliban से डील करे, लेकिन Taliban से डील मुश्किल है। हक्कानी नेटवर्क, आईएसआई, अलकायदा, फिर उसके बाद आईसीजी 841 अभी तक हम भूले नहीं है, उसकी यादें ना, और जो Taliban का रोल्स था, रोल था, वो सीधा कांधार ले गए थे। कांधार बताइए Afghanistan में ले गए थे पूरा का पूरा प्लेन हाईजैक करके 1999 में, जब Taliban बहुत ही तेजी से उभर रहा था, और हमको फिर यहां पे मसद अजहर को छोड़ना पड़ा था, मसद मसूद अजहर को, सॉरी उल्टा बोल दिया, जिसने जैश बनाया। और जैश ए मोहम्मद ने अभी पुलवामा अटैक, फिर 2001 में जो हमले हुए पार्लियामेंट पे, उसका हाथ था। तो वो यादें अभी भी ताजा है। और अब Taliban आ गया है तो भारत और Pakistan का रिलेशनशिप में एक और लेयर आ गई है। भाई Taliban के फाइटर्स को डेफिनेटली Pakistan जो है, हालांकि जम्मू एंड कश्मीर तो हमारा है, लेकिन फिर भी अनस्टेबिलिटी तो फैला ही सकता है। बोल देगा अरे Talibani थोड़े इधर आ जाओ, थोड़ा कश्मीर में चले जाओ। भारत की फौज के लिए और ज्यादा डिफिकल्टी तो नहीं है। देखिए इंडिया की फोर्स चाहे कल ही जाके सुबह जाएगी, शाम तक Taliban खत्म, समझ लीजिए। इंडिया की फोर्स इतनी ज्यादा तगड़ी है, लेकिन इंडिया ऐसा करेगा नहीं, क्योंकि भाई बहुत हम लोगों को भी कैजुअलिटी होंगी, मुश्किल है ये। भारत ने बहुत ही अलग रास्ता चुना है, उससे कोई भी कोई भी इस समय Afghanistan के फट्टे में हाथ नहीं डाल रहा। और जो बाइडन ने तो बहुत बड़ा ब्लंडर कर ही दिया है, पता नहीं कौन सा सस्ता नशा करके बैठे हुए थे, क्या अफीम लगता है Afghanistan की अफीम उन्होंने ले ली कि मतलब इतना बेकार डिसीजन, इतना बेकार डिसीजन कि नहीं निकालो निकालो, क्या जरूरत थी ये सब करने की यार। थोड़े बहुत फौजी थे, वो भी रोटेशन पे जाते थे, कम से कम दुनिया में आतंकवाद तो नहीं था। लेकिन ये Taliban का जो कितने लोग, आपने कल देखा ना एयरपोर्ट पे क्या सीन थे, हालत खराब हो गई, लोग भाग रहे थे, लोग लोग प्लेन्स पे जा रहे थे, मतलब उड़ रहा था वो लोग प्लेन, कितने लोगों की मौत हो गई।
तो यही चीज है कि अब इंडियन सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट को डर तो है कि जिहादी नेशनलिज्म, मतलब ये चीज यहां से बढ़ेगी। तो आप देखेंगे दोस्तों फिलहाल आगे क्या होता है। ये एडिटोरियल था, मुझे बहुत शानदार लगा इंडियन एक्सप्रेस का, आपको इसमें इंसाइट मिला होगा कि कितना बड़ा रोल है Pakistan का। इस बार तीन चार सवाल तो आप, तीन चार नहीं लेकिन एक सवाल तो आएगा ही आएगा, दो भी आ सकते हैं मेंस में, GS paper two international relations. Thank you so much.